हेलो गैज, देशीर कोठ और गाइस जैसे कि आप देख सकते एसुस Zenfone Max Pro M2 में एक और नया अपडेट आ गया है जैसे कि आप देख सकते तो अपडेट में का आपडेट हम बोल सकते इसको और आपडेट का साइस भी आप देख सकते बहुती छोटा सा अबडेट है 73.64 MB का य या कुछ बग मैं face कर रहा हूँ वो भी सब कुछ मतलब बोलूँगा इस वीडियो में तो completely आप इसे बोल सकते हैं यह सो Zenfone Max Pro M2 का update review तो अगर आप लोग यह सब जाना चाहते हैं तो यह वीडियो एकदम एंट तक देखते रहना तो यार इस update का जो main highlight है हाला कि यह छोड़ क्या है तो पहले मार्च का था और अप्रिल का नहीं आया एकदम में का अभी का टाइम में देखने के लिए मिलता है तो में security पैज जैसे कि आप देख सकते हैं इस update के बात मिल रहा है यह से बाद जो बग फिक्स हुआ है मेरे को लगा है वह स्क्रीन शॉट उसिंग पावर हमें मिल रहा है तो यह एक फीचर एड़ हुआ है पावर बटन का अगर आप लॉंग प्रेस करेंगे तो आपको पावर ऑन मतलब रिस्टार्ट पावर ओफ के साथ ही साथ स्क्रीन शॉट का भी बटन देखने के लिए मिलेगा तो आप यहां से भी स्क्रीन शॉट कर सकते ह आपने मोबाल में तो यह नेक्स जो बग फिक्स के बारे में बोलूंगा वह जेस्चर तो जेस्चर अगर फूल स्कीन जेस्चर यूस करते हो तो यहां पे जो पील है एंडुट पाई लाइक जो पील है नीचे की तरह उसकी राउंडेट कॉर्णर हमें देखने के लिए मि अबी के टाइम में बोल सकते हैं और लॉंग प्रेस करने से भी जो गूगल एसिस्टेंट है वो ओपन होगा तो मतलब हम बोल सकते हैं यह एक पहले बग था और आभी के टाइम में यह बग फिक्स हो गया है और यह जो बैक बटन था यह बैक बटन भी नॉर्मली इन्विस नहीं किया था लेकिन रिलिस नॉट में लिखा था तो नोटिफिकरशन पैनल में एक रोमिंग की आइकॉन को लेकर थोड़ा सा दिक्कत हो रहा था बहुत से लोगों को तो मतलब वह बग फिक्स हुआ है आभी के टाइम में हम बोल सकते हैं हलो कि मैं यूज नहीं किया था मतलब में तो रोमिंग में कभी नहीं गया था तो वह बग फिक्स हुआ है रोमिंग का जो कुछ दिक्कत था वह फिक्स हुआ है अभी के टाइम में हम यह बोल सकते हैं तो यहां पर हमें पाई अपडेट के बाद जो डार्क मोड है वह ऑफिशली देखने के लिए मिलता है अब इस डिवाइस में कुछ बग है वह फिक्स करना बहुत ही जरूरी है अगर एस उससे कोई भी यह वीडियो देख रहे है तो इसके ऊपर भी ध्यान देना थोड़ा-थोड़ा तो अगर आप stock launcher जो है न वो अगर आप यूज करते हो तो आपको थोड़ा बहुत दिखकत देखने के लिए मिलेगा ही जैसे कि मुझे देखने के लिए मिलता है अगर आप मतब यह जो home screen है इससे अगर आप app drawer open करते हो तो आपको दो बार pull up करते हो तो एक बार अगर pull up कर देखने के लिए मिलता है तो इसके लिए मैं cpl यूज करता हूं मतलब यह एक launcher है custom pixel launcher ऐसे नाम है तो अगर आप यह application यूज करेंगे तो आपको यह bug है मतलब एक बार अगर आप pull up करेंगे तो ही आपको app drawer open हो जाएगा ऐसा ही देखने के लिए मिलेगा और stock launcher में यह थोड दूब बार डाउन करना पराएगा तो एक बार डाउन करने की सेटिंग का logo देखने के लिए मिले ऐसा कुछ होता है तो अच्छा होगा लाई help होगा बहोती तो दो बाट डाउन करना परता है इसके बज़ुछे बहुत ही दिक्कत होता है ठोरा बहुत और यही कुछ improvement हमें देखने के लिए मिलता है और यही कुछ बग अभी के टाइम में भी हम फेस कर रहे है अगर आप अपडेट के बाद कोई भी बग अगर आप फेस कर रहे हो तो आप मुझे जरूर बताना नीचे कॉमें तो फिलाल के वीडियो में इतना ही उम्मीद करता हो कि आपको यह वीड अगर शेयर हो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना में वीडियो में वीडियो में तब तक के लिए जाए हिंद बंदे मातरम